Hello everyone welcome to learn with Shaifali तो आज हम Exercise 8.1 जिसका हम फ़र्स्ट क्वेश्चन जो है ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं, उसका अब हम सेकंड क्वेश्चन करेंगे इस वीडियो में। ये क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा छोटा है और बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो देखते हैं हम क्या दे रखा है हमें इसमें। ये आपको बुक में एक फिगर दे रखी है that is P Q R जिसमें आपका पी क्यू जो है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है और पी आर जो है आपका थर्टीन सेंटीमीटर हमें क्या फाइंड आउट करना है? टेन पी और कॉट आर आपको फाइंड आउट करना है इसके अंदर। ठीक है? तो सबसे पहले हम हाइपोटेनस वगैरह देख लेते हैं कि कौन सी चीज़ें कौन कहाँ कहाँ पर हैं। तो राइट एंगल के सामने आपका ये हाइपोटेनस हो गया। ठीक है? और इसमें थीटा की अगर मैं बात करूँ तो टेन पी तो अगर ये थीटा है आपका, ये अगर आपका थीटा है तो दैट मीन्स ये आपका बेस हो गया। और ये आपका क्या हो जाता है? परपेंडिकुलर हो जाता है। ऐसी अगर मैं कॉट आर की बात करूँगी तो ये दोनों चीज़ें क्या हो जाएँगी? चेंज हो जाएगी। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं? सबसे पहले हमें ये दोनों चीज़ें दे रखी हैं हमें, ठीक है? तो हम क्यू आर की वैल्यू सबसे पहले हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो यूजिंग क्या करने वाले हैं हम? पाइथागोरस थ्योरम। तो यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है? पाइथागोरस थ्योरम हम यूज करेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग क्या आ जाता है आपका? दैट इज पी आर का square is equals to Q R का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। तो पी आर कितना है आपका? दैट इज पी आर आपका क्या है? थर्टीन का square is equals to Q R कितना है आपका? आपको फाइंड आउट करना है। प्लस पी क्यू कितना है आपका? ट्वेल्व का स्क्वायर, ठीक है? तो ये आपका क्या हो जाता है? थर्टीन का आप करोगे तो वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा, is equals to Q R का स्क्वायर ही रहेगा, प्लस ट्वेल्व का करोगे तो वन फोर्टी फोर आपका आ जाएगा, ठीक है? आगे देखते हैं। तो क्यू आर को हम इधर ले आते हैं, क्यू आर का square is equals to one sixty nine minus one forty four आपका आ जाता है। तो क्यू आर का स्क्वायर कितना हो गया आपका? दैट इज ट्वेंटी फाइव. तो स्क्वायर इधर आ जाएगा तो Q R is equals to root में चला जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो दैट मीन्स फाइव सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है? तो सिंपली हमने पाइथागोरस थ्योरम से इसे निकाल लिया है। तो ये आपका क्या हो जाता है? फाइव सेंटीमीटर। अब हमें tan P minus cot R करना है। तो हमने क्या क्या पढ़ रखा है कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले सोना चांदी तोले, ठीक है, ये हमने पढ़ रखा है। तो टेन का क्या है आपका? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ tan P minus cot R. तो टेन पी का क्या है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या हो जाता है? That is five upon base क्या हो जाता है आपका? ट्वेल्व माइनस कॉट। अब कॉट की अगर मैं बात करती हूँ तो कॉट क्या आपका हो जाता है? किसका उल्टा हो जाएगा हमारा कॉट? दैट इज आपका Q R upon P Q हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
ये अगर आर आपका क्या है, थीटा है, तो ये क्या हो जाएंगे, दोनों चेंज हो जाएंगे, ये आपका बेस बन जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर। तो कॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी, that is B upon P होता है, दैट इज फाइव अपॉन क्या चला जाएगा, फाइव अपॉन ट्वेल्व हो जाएगा। तो दोनों को माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाता है, जीरो। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था इसके अंदर। आपको ये पता होना चाहिए कि इनका उल्टा क्या क्या होता है, सैग, ठीक है, सैग, कॉट, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आई होप आपको समझ आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। ठीक है जी, तो ये बहुत छोटा सा क्वेश्चन था, बहुत इजी क्वेश्चन था, पेपर में आए तो आप फटाफट से कर सकते हो, I know. ठीक है, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much for watching, bye bye.